Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. मैं Pooja Dhillon CRSU university की B.Ed special education 1st sem का जो paper है आप लोगों का कल, introduction to locomotion and multiple disabilities, 50 number का आपका paper है और 40 नंबर का आपका paper आने वाला है। 5 यूनिट आपको देखने को मिलेंगी और इस वीडियो के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट topic हम बताने वाले हैं जो आपके paper में कल 101% आएंगी। सपोर्ट कर दीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, लाइक अगर आपके paper में आ जाए तो दोबारा आके कर जरूर जाना और प्लीज़ कमेंट जरूर करके बताना कि कितना paper आप लोगों का मैच हुआ। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी यूनिट फर्स्ट से। यूनिट फर्स्ट के अगर अंदर मैं बात करूं कि आपको कौन सा topic पढ़ना है और कौन सा छोड़ना है, जैसे कि आपकी फर्स्ट यूनिट है, क्या है, सेरेब्रल पासले यानी सीपी, और इसके बारे में आपको जो सीपी है उसके नेचर टाइप और आपको यहाँ पर उसके नेचर टाइप करने हैं। तो ये आपका जो फर्स्ट topic आपको दिख रहा है, बस ये आपको यहाँ से करना है। और जो सेकंड topic आप करेंगे वो आप यहाँ पर जो सेकंड topic रहेगा आपका वो रहेगा थर्ड वाला, यानी कि ये आपका यहाँ से मीन्स जो आपका therapeutic instruction and refer referral of children with CP है ये, यानी दो क्वेश्चन यानी दो topic आपके यहाँ से रहने वाले हैं। चलिए बात करते हैं आपकी सेकंड यूनिट की। सेकंड यूनिट में भी आपके पास तीन topic हैं जो कि आपके सीपी के ही हैं और स्कूल के बारे में हैं। तो यहाँ जो आपको topic करने हैं वो topic आपके रहेंगे फर्स्ट और सेकंड, जिसके अंदर से आपका जो teaching learning of children with CP in school ये आता है। उसके अलावा जो आपका ऊपर, अ, क्वेश्चन है implications of functional limitations of children with CP, educational के ऊपर आता है, मीन्स आपका जो, अ, स्कूल और होम है उसके ऊपर यहाँ पर आने वाला है। ये आपका तीनों में से कोई भी चीज पूछ सकता है, जैसे सीटिंग अरेंजमेंट होगी, पोजीशंस हो गई, हैंडलिंग हो गया कि टेक्निक कौन कौन सी यूज कर सकते हैं आप हैंडलिंग में, ठीक। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है। सेकंड यूनिट के बाद अब थर्ड यूनिट की मैं बात करूं तो थर्ड यूनिट के अंदर आपके जो क्वेश्चंस या topic रहेंगे वो आपके यहाँ से डेफिनेशन, मीनिंग एंड क्लासिफिकेशन रहेगा, ठीक है। मस्कुलर आपका ये जो, अ, सिस्टोफी है इसके बारे में, ठीक, इसके बारे में आपको अच्छे से कर लेना है यहाँ से। दूसरा आपका जो topic यहाँ पर रहना है वो आपका, अ, implication of functional limitation for education and creating, uh, proth-, proth-, थेटिक जो एनवायरनमेंट है स्कूल और होम का, उसके बारे में रहने वाला है। थोड़ी सी ये जो आपकी बीमारियां हैं बहुत अटपटे से इनके नाम यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और यही आपके जो दो मेन टॉपिक रहने वाले हैं जहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अच्छे से कर लीजिएगा। बात करते हैं फोर्थ यूनिट की, तो फोर्थ यूनिट के अंदर जो आपको मेनली करने हैं वो मल्टीपल डिसेबिलिटी करनी है, जिसका कॉन्सेप्ट, मीनिंग और क्लासिफिकेशन आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। उसके अलावा आपको अंडरस्टैंडिंग भी याद होनी चाहिए मल्टीपल डिसेबिलिटी की इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, और ये आपके क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाएंगे और हंड्रेड परसेंट कल का पेपर आपका यहीं से रहने वाला है। फिफ्थ यूनिट की बात करती हूँ और प्लीज इस पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपके जो सिलेबस के अंदर फिफ्थ यूनिट दी गई है वो अधूरी दी हुई है और जो आपके सिलेबस में दिखाया गया है वो गलत है। जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है फिफ्थ यूनिट के अंदर, तो आपका जो एक क्वेश्चन है वो यहाँ से बनेगा, other disability condition such as leprosy curdy students, आपका यहाँ से बनने वाला है एक क्वेश्चन। और दूसरा जो क्वेश्चन बनने वाला है, जैसा कि आपके सिलेबस में नीचे दिया हुआ है, ये आपका थर्ड यूनिट का पोर्शन है, ठीक है, जो बाय मिस्टेक फिफ्थ यूनिट में डाल दिया गया है, पता नहीं कैसे, बट ये यूनिवर्सिटी की बहुत बड़ी मिस्टेक है। तो बात करते हैं सेकंड टॉपिक की, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका रहने वाला है फिफ्थ यूनिट का, वो रहेगा आपका ये planning and effective educational program and function activity for the peoples with the locomotion disability and multiple disability. ये आपका सेकंड टॉपिक, यानी यहाँ से आपका फिफ्थ यूनिट का सेकंड क्वेश्चन आने वाला है। तो प्लीज अच्छे से कीजिएगा और प्लीज अपने क्वेश्चन पेपर भेज दीजिएगा। वैसे हमारे साथ एक साथी हैं जो मेरे पास हर बार क्वेश्चन भेज देते हैं और वो आईडी के हैं। मुझे एम आर और साथ के साथ आपके जो एच आई है उसके भी क्वेश्चन पेपर चाहिएंगे आगे, जो अलग पेपर आएंगे। तो प्लीज़ आप लोग अपने पेपर जरूर भेजिएगा नीचे दिए गए नंबर पे, और अपना ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए जहाँ से आपको हर एक अपडेट छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी स्पेशल एजुकेशन की मिलती रहे। So do like, share and subscribe my channel. Have a great day, take care, all the very best for your tomorrow exam. अच्छे से करिएगा, फाड़ के आइएगा एग्जाम को।